जय हिंद साथियों, मेरा नाम है देवेश पाल, स्वागत है आपका Study With Devesh में। आज है 25 नवंबर 2022। 25 नवंबर 2022 से जुड़े इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखेंगे, साथ ही उनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में भी जानेंगे, साथ ही जिन क्वेश्चन को ट्रिक के माध्यम से याद किया जा सकता है उनको याद करने की कोशिश भी करेंगे। उससे पहले 24 नवंबर 2022 से जुड़े जो करंट अफेयर थे उनको रिवीजन के तौर पर देख लेते हैं। इन्हें हम वन लाइनर के तौर पर पढ़ेंगे और जो हम 25 नवंबर के करंट अफेयर पढ़ेंगे उन्हें हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ में। हाल में भारत ने I F F I में बाल अधिकारों पर फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? देखिए, हाल में भारत ने यूनिसेफ के साथ साझेदारी की है। इसका आंसर को यूनिसेफ, हम सब जानते हैं यूनिसेफ एक बाल अधिकारों एवं बच्चों की बच्चों के उत्थान के लिए एक संस्था है जिसका हेडक्वार्टर अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में है। तो इसका आंसर होगा यूनिसेफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल में Prerna Sharma first series A में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने हुए किससे संबंधित है? देखिए, वह कराटे प्लेयर हैं, कराटे से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किसे किया गया है? देखिए, हाल में डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार 2022 से सम्मानित रवि कुमार सागर को किया गया। देखिए, हम इसे यहाँ से याद कर सकते हैं, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर यह नाम रखा है। वंदे मातरम फाउंडेशन इस पुरस्कार को प्रदान करती है। तो डॉक्टर अब्दुल एपीजे अब्दुल कलाम हम सब जानते हैं, उनमें एक अपना आप में नॉलेज का भी भंडार थे, तो हम कह सकते हैं उन्हें नॉलेज का भी सागर थे, ज्ञान का सागर थे। तो रवि कुमार सागर सरनेम से हम याद रख सकते हैं, रवि कुमार सागर को डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डेलाइट इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की आर्थिक वृद्धि कितने प्रतिशत होने की संभावना है? देखिए, हाल ही में डेलाइट इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार भारत की आर्थिक वृद्धि 7.1% रहने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस टाइगर रिजर्व ने जंबो ट्रेल्स लॉन्च किया है? देखिए, हाल ही में अनामलाई टाइगर रिजर्व ने जंबो ट्रेल्स लॉन्च किया है। अनामलाई टाइगर रिजर्व जो कि तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में अटल पेंशन योजना नामांकन नामांकन के लिए किस बैंक ने राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया है? देखिए, हाल ही में अटल पेंशन योजना नामांकन के लिए कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने पुरस्कार प्राप्त किया है। जो कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक जिसकी स्थापना सन 2005 में की गई थी और उसका जो मुख्यालय है वो धारवाड़ कर्नाटक में है। और कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक के जो अध्यक्ष हैं वो पुट्टुगंती गोपी कृष्णा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल में कौन सा देश भारत के लिए उर्वरक शीर्ष आपूर्तिकर्ता बना है? देखिए, हाल ही में अपने देश भारत के लिए रूस शीर्ष आपूर्तिकर्ता बना है उर्वरक के क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में ऑनलाइन गेमिंग पर कितने प्रतिशत जीएसटी लगाने की बात कही गई है? देखिए हाल ही में ऑनलाइन गेमिंग पर जो अब तक जीएसटी लगती थी वो अट्ठारह प्रतिशत लगती थी ऑनलाइन गेमिंग पोर्टेबल, ऑनलाइन गेमिंग पोर्टल पर, इसे बढ़ाकर अट्ठाईस प्रतिशत करने की बात कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल में डेलाइट इंडिया के सीईओ किसे नॉमिनेटेड किया गया है? देखिए हाल में डेलाइट इंडिया के सीईओ रोवल सेटू किया गया, जो कि एक यंगेस्ट एंटरप्रेन्योर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग का चौथा संस्करण कहाँ पर आयोजित हुआ है? देखिए हाल में इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग का चौथा संस्करण देश के राजधानी नई दिल्ली में हुआ है। देखिए ज़्यादातर संस्करण हुए, सम्मेलन हुए, बैठक हुई, वार्ता हुई, ज़्यादातर नई दिल्ली में ही आयोजित होती है, तो हम थोड़ा माइंड में ध्यान में रख सकते हैं। अब पढ़ते हैं पच्चीस नवंबर से जुड़े इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। साथ ही ये वीडियो आपको लास्ट तक देखनी है और ये वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ में। हाल ही में के वी आई सी के सी ई ओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए के वी आई सी यानी कि खादी विलेज इंडस्ट्रीज को इंडस्ट्रीज कमीशन के जो सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया, विनीत कुमार को नियुक्त किया गया। तो इसका आंसर होगा option number A, Vineet Kumar को हाल में के वी आई सी के सी ई ओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में मेंस ग्रूमिंग ब्रांड अर्बन गबरू ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है? देखिए हाल ही में मेंस ग्रूमिंग ब्रांड अर्बन गबरू ने अपना ब्रांड एम्बेसडर सूर्य कुमार यादव को नियुक्त किया है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए हम सब जानते हैं सूर्य कुमार यादव जिन्हें स्काई के नाम से जाना जाता है और जो कि टी ट्वेंटी प्लेयर अंतर्राष्ट्रीय दूसरे नंबर पर आते हैं टी ट्वेंटी प्लेयर में। तो इसका आंसर होगा option number C. Next question देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में कदलेकाई पारिसे उत्सव शुरू किया गया है? देखिए हाल ही में ये जो इस उत्सव है दक्षिणी राज्य कर्नाटक में आयोजित किया गया। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कदलेकाई परिसे उत्सव, जिसे मूंगफली उत्सव के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ध्यान रखने वाली बात है, कदलेकाई पारिसे उत्सव को मूंगफली उत्सव के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल में संघाई महोत्सव 2022 किस राज्य में शुरू हुआ है? देखिए संघाई महोत्सव जो कि उस राज्य का पशु भी है, पक्षी भी है, तो संघाई महोत्सव ये हाल ही में मणिपुर में आयोजित किया गया है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
जो वहाँ का एक राज्य पक्षी भी है संघाई महोत्सव। हम सब जानते हैं मणिपुर की राजधानी क्या है, इम्फाल है। और जो मणिपुर के जो चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह है, और जो मणिपुर के राज्यपाल है वो ला गणेशन है। देखिए मणिपुर से जुड़े इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देख लेते हैं, जैसे कि मणिपुर विधानसभा ने शराब बनाने को वैध बनाने का फैसला लिया है। फ्लोटिंग फोटो प्रदर्शनी का उद्घाटन मणिपुर की कैपिटल इम्फाल में किया गया। इम्फाल में आम लोगों की शिकायतों के लिए चीफ मिनिस्टर द हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ है। खोमजोम दिवस तेईस अप्रैल को मणिपुर में मनाया जाता है। इसके अतिरिक्त पूर्वोत्तर का सबसे ऊँचा राष्ट्रीय ध्वज एक सौ पैंसठ फीट मणिपुर के विष्णुपुर जिले में फहराया गया। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने कैच the rain campaign 2022 launch किया है। लाई हरोवा त्यौहार, संघाई महोत्सव त्यौहार जो हमने अभी हाल ही में पढ़ा, वो सब मणिपुर में मनाए जाते हैं। फ्लाइंग उड़ान का उद्घाटन मणिपुर में किया गया। इकसठवां सुब्रतो कप अंडर फोर्टीन का खिताब मणिपुर ने जीता है। देखिए इन क्वेश्चन को हम जितना रिवाइज करेंगे इतना हमें ध्यान में रहेंगे, और कोई ज़्यादा ट्रिक होती नहीं है कि इन क्वेश्चन को याद करने के लिए। जिन क्वेश्चन में ट्रिक लग सकती है उन्हें हम खाली लॉजिकल ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं, और कुछ करंट अफेयर को हम और तरीक़ों से भी आसान कर सकते हैं, वो मैं आपको बता चुका हूँ अपनी वीडियो में। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसरो कहाँ पर P S L V C fifty five E O S zero six mission launch करेगा? देखिए हम सब जानते हैं हमारा रॉकेट लॉन्चर आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा है, तो वहीं पर P S L V C fifty four E O S zero six mission launch करेगा ISRO, Indian Indian space research organisation, जो भारत की एक अंतरिक्ष एजेंसी है, वो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में लॉन्च करेगा। अब इसरो के बारे में पढ़ लेते हैं। इसरो की जो स्थापना की गई थी वो 1969 में की गई थी, और जो इसरो का हेडक्वार्टर है वो बेंगलोर में, और जो इसरो के वर्तमान में प्रेसिडेंट है वो एस सोमनाथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में बलि यात्रा सुर्खियों में है। बलि यात्रा किस राज्य का उत्सव है? देखिए बलि यात्रा सुर्खियों में, बलि यात्रा उड़ीसा राज्य का एक उत्सव है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब उड़ीसा, उड़ीसा के बारे में जान लीजिए। जैसे उड़ीसा की जो राजधानी है वो भुवनेश्वर है, और उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर का नाम क्या नवीन पटनायक है, और उड़ीसा जी के जो राज्यपाल हैं उनका नाम गणेशी लाल है। देखिए इसके बारे में जान लेते हैं हाल ही में। उड़ीसा के कटक में बलि यात्रा ने 35 मिनट में बाईस हज़ार पेपर बोर्ड बनाने का कारनामा कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कर लिया है। जिला प्रशासन और कटक नगर द्वारा बाराबती स्टेडियम में आयोजित एक कार्यक्रम में बलि यात्रा उत्सव के दौरान 22 स्कूलों के 2100 से अधिक छात्रों ने कागज़ के नाम बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। देखिए यहाँ पर ये बताने की घोषणा की गई कि बलि यात्रा हाल ही में सुर्खियों में क्यों, क्योंकि वहाँ पर एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हुआ है जो कि बाईस हज़ार पेपर बोर्ड बनाने, बो, ये सॉरी बोट है ना कि बोर्ड, ये बोट है, नाव बनाने, नाव बनाना कारनामा कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में ग्रीन पोर्ट और शॉपिंग के लिए भारत का पहला नेशनल एक्सीलेंस सेंटर लॉन्च किसने किया है? देखिए हाल ही में ग्रीन पोर्ट और शॉपिंग के लिए भारत का पहला नेशनल एक्सीलेंस सेंटर लॉन्च हाल ही में सर्बानंद सोनोवाल ने किया। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए ये इसे शॉपिंग नहीं है, इसे थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, इसी में थोड़ा मुझे धोखा लग रहा है। इसका शिपिंग है, शिपिंग, ग्रीन पोर्ट और शिपिंग के लिए भारत का पहला नेशनल एक्सीलेंस सेंटर लॉन्च हाल में सर्बानंद सोनोवाल ने किया है। देखिए हम सब जान सकते हैं ग्रीन पोर्ट यानी कि जो आपने बंदरगाह का नाम सुना होगा, जहाँ पर जहाँ पर जो पानी के जहाज़ होते हैं, जहाँ पर वे माल अपना छोड़ते हैं, तो ये वही वहीं उसी से संबंधित है जो हमारे पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनो सोनोवाल ने ग्रीन पोर्ट और शिपिंग के लिए भारत के पहले नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की घोषणा की है। केंद्रीय मंत्री सोनोवाल ने इस सेंटर की स्थापना की घोषणा इन इनमार्को 2022 कार्यक्रम कार्यक्रम के दौरान की थी। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की लाइफ पहले में इस लाइफ पहल में इसे शामिल किया गया है, जो पर्यावरण संरक्षण के लिए एक सामूहिक पहल है। ग्रीन से आप समझ लेना पर्यावरण संरक्षण के लिए एक पहल है। तो इसका आंसर होगा option number A. Next question देखते हैं। हाल में तेंजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड किसे प्रदान किया गया? देखिए चार क्षेत्र में दिया जाता है तेंजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड, जो कि एक राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार की घोषणा की गई थी। यह पुरस्कार चार श्रेणियों में दिया जाता है, जैसे कि भूमि साहसिक, जल साहसिक, वायु साहसिक और जीवन भर की उपलब्धि के लिए। तो देखिए हाल ही में ये तीनों को दिया गया। सुश्री नैना धाकड़ को यह भूमि साहसिक के क्षेत्र में दिया गया और इसके अतिरिक्त श्री शुभम धनंजय वनमाली को यह जल साहसिक के क्षेत्र में दिया गया और कुंवर भवानी सिंह को यह जीवन भर की उपलब्धि के लिए दिया गया। देखिए हम ध्यान में रख सकते हैं ये ये ग्रुप कैप्टन थे कुंवर भवानी सिंह। तो ग्रुप कैप्टन, कैप्टन जो कि एक वरिष्ठ होता है और जो कि एक अनुभवी होता है, तो हम वहाँ से ध्यान में रख सकते हैं लाइफ टाइम जीवन भर की उपलब्धि के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। और जो नैना धाकड़ी है। हम यहाँ से ध्यान में रख सकते हैं नैना, नैना यानी कि नाव, नैना नाव, नाव हम ध्यान में रख सकते हैं नाव जो कि भूमि, भूमि से रिलेटेड समझ समझ सकते हैं। इसके अतिरिक्त धनंजय वनमाली जो कि धनंजय, धनंजय वनमाली यह कि एक जल, वनमाली यानी कि एक वनमाली, वनमाली से हम ध्यान में रख सकते हैं गार्डन, गार्डन तो गार्डन में पानी तो लगता ही है, जाहिर सी बात तो जल के लिए। तो श्री शुभम धनंजय वनमाली ये जल साहसिक के लिए और सुश्री नैना धाकड़ ये भूमि साहसिक के लिए। इसके अतिरिक्त ग्रुप कैप्टन कुंवर भवानी सिंह को जीवन भर की उपलब्धि के लिए, यानी कि तीनों को ये अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि उपयुक्त सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। युवा मामले और खेल मंत्रालय ने वर्ष 2021 के लिए तेंजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड नामक राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार की घोषणा की है। यह पुरस्कार चार श्रेणियों में दिया जाएगा, जो कि भूमि साहसिक, जो कि हम आपको बता चुका हूँ, जल साहसिक, वायु साहसिक और जीवन भर की उपलब्धि के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में गुरु तेग बहादुर, हम सब जानते हैं सिखों के नवे गुरु हैं गुरु तेग बहादुर, इनकी शहादत दिवस 24 नवंबर को मनाई गई है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। गुरु तेग बहादुर शहादत दिवस कब मनाया गया? देखिए गुरु तेग बहादुर शहादत दिवस 24 नवंबर को मनाया गया है। देखिए ये हम सब जानते हैं गुरु तेग बहादुर नवे गुरु थे जो सोलह सौ पिछहत्तर में जो औरंगजेब के द्वारा उनका शीश कलम कर दिया गया था लाल किले पर, जिसके द्वारा शीशगंज साहिब इन्हीं के द्वारा इन्हीं के लिए जाना जाता है दिल्ली में। तो 24 नवंबर सोलह सौ पिछहत्तर को गुरु तेग बहादुर ने उन लोगों के खातिर अपना जीवन का बलिदान दिया था जो धर्म, मानवीय मूल्य, आदर्शों, सिद्धांतों की रक्षा के लिए अपने समुदाय से संबंधित नहीं थे। तो ये इनका इतिहास हमें वैसे सिखों के सभी गुरुओं का इतिहास हमें याद रखना चाहिए। इनका अपना, इनका एक अपना ही अलग बलिदान था। तो गुरु तेग बहादुर उनमें से एक थे। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चौबीस नवंबर को गुरु तेग बहादुर शहादत दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल में चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जिस चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार जो कि हम सब जानते हैं ये एक पर्यावरण पुरस्कार है, पर्यावरण पुरस्कार है। ये हाल ही में पूर्णिमा देवी बर्मन को सम्मानित किया गया। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए हम ध्यान में रख सकते हैं देवी, देवी से हम ध्यान में रख सकते हैं पूर्णिमा, पूर्णिमा देवी, पूर्णिमा एक त्यौहार ही मनाया जाता है हिंदुओं में, हिंदू धर्म में। तो देवी, देवी से हम याद रख सकते हैं माँ दुर्गे और माँ वैष्णो देवी। तो देवी, देवी मतलब देवी ही पर्यावरण का संरक्षण कर सकती है, माँ देवी ही। तो पूर्णिमा देवी बर्मन ने को चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। इसके अतिरिक्त नरेंद्र मोदी जी को भी सन 2018 में चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखिए मैं आपको बताना चाहूँ, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है, जो कि एक U N E P यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने इस साल के लिए चैंपियन ऑफ द पुरस्कार से जो उद्यमिता दृष्टिकोण से जो सम्मानित किया गया वो फिलहाल पूर्णिमा देवी बर्मन को किया गया। इसके अतिरिक्त डेविड एटनबरो को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए दिया गया था सन 2021 के लिए। नरेंद्र मोदी जी को, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 2018 में दिया जा चुका है और इस साल जो दिया जाएगा पूर्णिमा देवी बर्मन को दिया जाएगा चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। तो साथ ही ये थे कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। मैं उम्मीद करता हूँ आपने बहुत कुछ सीखा होगा, कुछ बहुत कुछ जाना होगा और कुछ क्वेश्चन याद भी किया होगा। और साथ ही वीडियो अगर आपको अच्छी लगती हो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और वीडियो कैसे लगे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। इसके पहले एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के लिए भी, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। हाल ही में किसे जयपुर फुट यूएसए पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, रवीश कुमार, सुधीर चौधरी, अभिनव बिंद्रा, दानिश मंजूर भट्ट। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।